तो दोस्तों आपने से काफ़ी लोगों ने मुझसे पूछा है कि सर आप बताइए कि हमें दो कंप्यूटर के बीच में अगर डेटा को शेयर करना है तो किस तरीके से कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप दो कंप्यूटर में अपने डाटा को शेयर कैसे कर सकते हैं, वो भी LAN cable की मदद से। जी हाँ दोस्तों, तो वीडियो को पूरा देखिएगा, ज़रा सा भी स्किप मत कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दो कंप्यूटर के बीच में अगर आपको डेटा को शेयर करना है तो एक LAN cable की ज़रूरत पड़ेगी, जो कि आपको दोस्तों मार्केट में आसानी से अवेलेबल हो जाएगी, ठीक है। अगर आपको नहीं मिलती है तो इसका लिंक एक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ से आप इसको ऑनलाइन बाई कर सकते हैं। ये आपको 100 से 150 के अराउंड में आपको आसानी से मिल जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों अगर आप लैपटॉप यूज़ कर रहे हैं या फिर आप डेस्कटॉप यूज़ कर रहे हैं तो दोनों में आपको एक लैन पोर्ट देखने को मिलता है। उस पर आपको ये जो LAN cable है दोनों को एक दूसरे कंप्यूटर से कनेक्ट कर लेना है, ठीक है। इसके बाद मैं आपको कुछ स्टेप्स बताऊंगा जिसको आपको फॉलो करना है, वो स्टेप को आप ध्यान से देखिएगा। तो चलिए मैं आपको स्क्रीन पर ले चलता हूं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पर कंट्रोल पैनल को ओपन कर लेना है, ठीक है। इसके लिए आप सर्च में जाइए, कंट्रोल पैनल लिखिए, यहाँ पर कंट्रोल पैनल का आइकन दिखेगा, इस पर क्लिक करके ओपन कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पर नेटवर्क शेयरिंग सेंटर का एक ऑप्शन दिखेगा, इस पर आपको क्लिक करके इसे ओपन कर लेना है, ठीक है। अब यहाँ पर लेफ्ट साइड में आप आएंगे तो यहाँ पर देखिए थर्ड नंबर में एक ऑप्शन है चेंज एडवांस शेयरिंग सेटिंग, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर नीचे में एक ऑल नेटवर्क ऑप्शन है, इस पर आप क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर और भी कई सारे ऑप्शन यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन है turn on sharing show anyone, इस पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। और नीचे में टर्न ऑफ पासवर्ड पर आपको क्लिक कर देना है। और नीचे में देखिए एक सेव चेंज का ऑप्शन है, सेव चेंज पर आप क्लिक करेंगे, ठीक है। जैसे दोस्तों आप सेव चेंज पर क्लिक करते हैं तो जो दो कंप्यूटर को हमने LAN cable के माध्यम से कनेक्ट किया हुआ है वो एक दूसरे से कनेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन आ रहा है ethernet का, इस ethernet वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। तो चलिए ethernet वाले ऑप्शन पर हमने क्लिक किया। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों यहाँ पर एक प्रॉपर्टीज़ नाम का ऑप्शन दिखेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। प्रॉपर्टीज़ में जाने के बाद यहाँ पर आपको कई सारे ऑप्शन है, सबसे नीचे में स्क्रॉल करके आना है और यहाँ पर इंटरनेट प्रोटोकॉल वर्जन 4 पर आपको यहाँ पर टिक कर देना है, ठीक है। टिक करने के बाद उसी पर दोस्तों आपको डबल क्लिक करना है। जैसे आप डबल क्लिक करेंगे यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन आ रहा है use the following IP address, यहाँ पर आपको आईपी एड्रेस को फिल करना है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर आईपी एड्रेस दिया हुआ है, फिर सबनेट मास्क है और डिफ़ॉल्ट गेटवे है। तो इसको जो हम लोग फिल करेंगे इसको आप ध्यान से देखिएगा। आपको पहला डालना है 192, उसके बाद 168, इसके बाद आपको डालना है 1 और यहाँ पर डालना है 1, ठीक है। इसके बाद सब मास्क पर आपको जैसे क्लिक कीजिएगा ये ऑटोमेटिक ले लेगा। इसके बाद डिफ़ॉल्ट गेटवे पर आपको आ जाना है, ठीक है। यहाँ पर भी आपको डालना है 192, वन सिक्स एट, इसके बाद डालना है आपको यहाँ पर वन, ठीक है, वन, वन डालने के बाद यहाँ पर दोस्तों जो इसके बाद इधर है यहाँ पर आपको डाल देना है टू, ठीक है, इसको ध्यान से आप देख लीजिएगा। इसके बाद आप यहाँ पर नीचे में आइएगा तो एक यहाँ पर प्रेफर्ड डीएनएस सर्वर है, इस पर आपको यहाँ पर चारों में एट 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 फिल कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर एट डाल दिया, एट और एट इसमें भी हमने डाल दिया, ठीक है। इसके बाद आपको सिंपली क्या करना है, नीचे में आपको ओके का ऑप्शन दिख रहा है, ओके पर आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। ओके पर हमने क्लिक कर दिया, यहाँ भी ओके पर क्लिक कर दीजिए, ठीक है। ओके पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर क्लोज का ऑप्शन है, क्लोज को भी क्लिक कर दीजिए। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर हमारा जो दो कंप्यूटर है वो आपस में कनेक्ट हो चुका है, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों हम लोग आ गए हैं दूसरे कंप्यूटर में। दूसरे कंप्यूटर में भी आपको सेम सेटिंग करनी है, ठीक है। कंट्रोल पैनल आप यहाँ भी ओपन करेंगे, नेटवर्क शेयरिंग सेंटर पर आप यहाँ पर जाएंगे, यहाँ पर आपको चेंज एडवांस शेयरिंग सेंटर पर क्लिक करना है। और यहाँ पर भी दोस्तों जो हमने यहाँ पर टर्न ऑन एनी वन वाला था ऑप्शन, यहाँ पर देखिए यहाँ पर आपको ऑप्शन है turn on sharing show any one, इस पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। देखिए यहाँ पर है, टिक कर दीजिए। टिक करने के बाद यहाँ पर दोस्तों नीचे में आइए, टर्न ऑफ पासवर्ड पर क्लिक कीजिए और सेव चेंज पर यहाँ पर आपको क्लिक कर देना। सब कुछ सेम प्रोसेस होगा। इसके बाद देखिए यहाँ पर लोकल एरिया कनेक्शन का ऑप्शन आ रहा है, इस पर आप क्लिक कर दीजिए। प्रॉपर्टीज़ वाला नीचे ऑप्शन है, इस पर आप क्लिक कर दीजिए। इसके बाद इंटरनेट प्रोटोकॉल वर्जन फोर पर आप क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ पर दोस्तों आईपी एड्रेस है वो आप ध्यान से देख लीजिए, यहाँ पर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो आईपी एड्रेस मैंने यहाँ पर लिख दिया है, सेम टू सेम आपको दूसरे कंप्यूटर में ये आईपी एड्रेस डालना है। पहले कंप्यूटर में पहला आईपी एड्रेस था, यहाँ दूसरे कंप्यूटर में आपका आईपी एड्रेस इस टाइप का हो जाएगा, ठीक है, चेंज हो जाएगा। डिफॉल्ट गेटवे का जो लास्ट वाला है और आईपी एड्रेस का जो लास्ट वाला है सिर्फ वो चेंज हो जाता है, ठीक है। और यहाँ पर देखिए जो डीएनएस सर्वर है वो eight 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 four time था, वो वही रहेगा, इसमें आपको कोई चेंज नहीं करना है, इसको आप देख लीजिएगा। ओके पर प्रेस कीजिएगा, यहाँ पर भी ओके पर प्रेस कर दीजिएगा, इसे क्लोज कर दीजिएगा, ठीक है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर जो हमारा दोनों कंप्यूटर है ये फुल्ली कनेक्टेड हो चुका है। मैं आपको दिखाता हूँ, कंप्यूटर में जाएंगे, इसको ओपन करेंगे, यहाँ पर नेटवर्क का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर देखिए हमारा जो दोनों कंप्यूटर है वो कनेक्ट हो चुका है। यहाँ पर जो ये विनय लिखा हुआ है ये हमारा लैपटॉप है और ये जो विनय पीसी लिखा हुआ है ये हमारा डेस्कटॉप है, ठीक है। तो ये दोनों कंप्यूटर को हमने कनेक्ट कर लिया है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि आप अपने डेटा को शेयर कैसे करेंगे, ठीक है। तो इसके लिए देखिए यहाँ पर मैंने एक फ़ोटो रखा हुआ है, पिक्चर नाम का एक फोल्डर रखा हुआ है, इसको हम लोग शेयर करेंगे। इस पर राइट क्लिक करना है और शेयर विथ ऑप्शन पर जाना है, स्पेसिफिक पीपुल पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर देखिए एक ड्रॉप डाउन मेनू, इस पर आपको क्लिक करना है, एवरी वन पर क्लिक करना है और यहाँ पर दोस्तों ऐड पर क्लिक कर देना है, ठीक है, जिससे ये यहाँ पर ऐड हो जाएगा।
इसके बाद देखिए नीचे में शेयर का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक कर देना है और आपका जो ये जो फाइल है वो दूसरे कंप्यूटर में शेयर हो चुका है, ठीक है। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ, तो वहाँ पर हम लोग चलते हैं। तो देखिए दोस्तों अब हम लोग यहाँ पर आ गए हैं, जो फर्स्ट वाला हमारा कंप्यूटर था, इस पर कंप्यूटर में जाएंगे, नेटवर्क पर जाएंगे और यहाँ पर दोस्तों जो हमारा विनय पीसी है जिसमें हमने डेस्कटॉप पर किया था, इस पर जाएंगे, यूज़र में जाएंगे, यहाँ पर विनय नाम का देखिए जो फाइल है वो आ चुका है, डेस्कटॉप पर जाएंगे। अब देखिए दोस्तों जो पिक्चर नाम का हमने फोल्डर शेयर किया था पहले कंप्यूटर में, वो यहाँ पर हमारा आ चुका है, ठीक है। इसको हम लोग ओपन करते हैं तो देखिए ये जो फोटो है ये यहाँ पर आ चुका है, ठीक है। अब इसको कॉपी करके आप रख सकते हैं। तो I hope दोस्तों आपको सारी बातें अच्छी तरीके से समझ में आ गई होंगी। फिर भी आपको अगर कोई भी चीज़ समझने में प्रॉब्लम हुई होगी तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको उसका जवाब ज़रूर दूंगा। तो दोस्तों वीडियो अगर पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी ये वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।